Example number five, two particles are projected from the same point in the same vertical plane with equal velocities. दो पार्टिकल्स को सेम पॉइंट से सेम वेलोसिटी के साथ में सेम वर्टिकल प्लेन में प्रोजेक्ट किया जाता है। ये मान लेते हैं वर्टिकल प्लेन आ गया आपका एक एक्स वाई प्लेन। इस पॉइंट ओ सेम पॉइंट से हम दो पार्टिकल को क्या करेंगे, सेम वेलोसिटी से प्रोजेक्ट करेंगे। मान लेते हैं ये पहले पार्टिकल को प्रोजेक्ट किया और ये सेकंड पार्टिकल को प्रोजेक्ट किया। दोनों की वेलोसिटी सेम रखनी है, इसकी वेलोसिटी भी यू ले लेते हैं और दूसरे की वेलोसिटी भी यू। डायरेक्शन ले लेते हैं पहले वाले पार्टिकल की अल्फा और दूसरे वाले पार्टिकल की beta. If t and t dash be the times taken to reach the common point to their paths. अब ये यहाँ से एक पार्टिकल मूव करके मूव कर रहा होगा और यहाँ से भी दूसरा पार्टिकल मूव कर रहा होगा, तो कहीं ना कहीं ये क्या करेंगे, एक कॉमन पॉइंट पे पहुंचेंगे। तो उसके लिए टाइम दे रखे हैं टी एंड टी डैश, मतलब पहले पार्टिकल को इस पॉइंट पी तक पहुंचने के लिए टी टाइम लगा और दूसरे पार्टिकल को टी डैश टाइम लगा, क्योंकि दोनों के दोनों को हमने अलग-अलग एंगल से प्रोजेक्ट किया है तो वो अलग-अलग टाइम पे इस पॉइंट पे पहुंचेंगे। And T and T dash be the times of highest point, और टी और टी डैश वो टाइम दे रखे हैं जब वो अपने हाईएस्ट पॉइंट पे पहुंच जाएंगे। पहला पार्टिकल है वो अपने हाईएस्ट पॉइंट पे पहुंचेगा टी टाइम पे, और दूसरा पार्टिकल है वो अपने हाईएस्ट पॉइंट पे पहुंचेगा टी डैश टाइम पे। शो करना है कि इसकी जो वैल्यू होगी independent of direction of projection, mean ये जो वैल्यू है ना तो अल्फा पे डिपेंड करेगी और ना ही बीटा पे, इन दोनों के ही वो क्या होगी, इंडिपेंडेंट होगी। करते हैं, मान लेते हैं कि इन दोनों पार्टिकल को हमने you velocity से प्रोजेक्ट किया और एंगल ऑफ प्रोजेक्शन है एक के लिए अल्फा दूसरे के लिए बीटा। गिवन है कि टी और T dash be the times to their times to the highest points to reach by the particles. मतलब हाईएस्ट पॉइंट तक जाने के लिए उनको इतना टाइम लग रहा है रिस्पेक्टिवली। अब हमने पढ़ा था कि टाइम ऑफ फ्लाइट क्या होता था, पॉइंट ऑफ प्रोजेक्शन से उस पार्टिकल को अपने स्ट्राइकिंग पॉइंट पे जहां वो वापस ग्राउंड को स्ट्राइक करेगा उस पॉइंट तक पहुंचने के लिए जो टोटल टाइम लिया है उसने वो टाइम ऑफ फ्लाइट हुआ करता था। और जब वो अपने हाईएस्ट पॉइंट पे होगा तो उससे पहले के टाइम को बोला जाता है time of descent sorry time of ascent और उसके बाद वाले टाइम को बोला जाता है टाइम ऑफ़ डिसेंट और दोनों इक्वल होते हैं। मीन यहाँ पे हाईएस्ट पॉइंट के ऊपर तक पहुँचने के लिए जो टाइम होता है, किसी भी पार्टिकल को अपने ट्रेजेक्ट्री के हाईएस्ट पॉइंट तक पहुँचने के लिए जो टाइम लगता है वो हाफ़ होता है टाइम ऑफ़ फ़्लाइट की। टाइम ऑफ़ फ़्लाइट का फॉर्मूला हुआ करता था two u sine alpha upon में जी हाईएस्ट पॉइंट तक पहुँचने के लिए इसका हाफ़ हो जाएगा मतलब टू से डिवाइड टू से टू कैंसिल आउट होके टी आ गया you sine alpha upon में जी। सिमिलरली टी डैश क्या है? दूसरे पार्टिकल को अपने हाईएस्ट पॉइंट तक पहुँचने के लिए तो ये क्या होगा? इसके लिए जो टोटल टाइम ऑफ़ फ़्लाइट होगा उसका हाफ़ इसके लिए टाइम ऑफ़ फ़्लाइट हो जाएगी two u sine beta upon में जी और उसका हाफ़ टू से टू कैंसिल आउट होकर वैल्यू आ जाएगी you sine beta upon में जी। तो ये होगी इक्वेशन वन ये इक्वेशन टू। नाउ इन्होंने बोला है कि वो एक कॉमन पॉइंट पे जाके मिलेंगे पी पॉइंट पे। पी पॉइंट पे वो मिलेंगे। और इस पी पॉइंट तक पहुँचने के लिए जो पहले पार्टिकल को टाइम लगता है टी दूसरे पार्टिकल को टाइम लगता है टी डैश तो इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स ले लेते हैं x y for first particle जिस, जिसे हमने अल्फ़ा एंगल से प्रोजेक्ट किया था, उसके लिए ये जो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस होगी एक्स उसका फॉर्मूला था you cos alpha into में टी टी टाइम ले रहे हैं। और फॉर सेकेंड पार्टिकल जो ये जो सेकंड पार्टिकल है, उसके लिए ये एक्स इक्वल होगा u angle of projection beta और टाइम ले रहा है टी डैश यहाँ तक पहुँचने के लिए। पहले वाला टी टाइम ले रहा था। तो यहाँ से फ़र्स्ट से टी की वैल्यू आ जाएगी एक्स अपॉन में you cos alpha और यहाँ से टी डैश की वैल्यू आ जाएगी एक्स अपॉन में you cos beta. अब हमें जो प्रूव करना है वो लेके आते हैं। इसके अंदर ये वैल्यू पुट करते हैं। Consider T T plus T dash T dash. T की वैल्यू हमने निकाली है एक्स अपॉन में you cos alpha और टी कैपिटल टी की value u sine alpha upon में जी। टी डैश की वैल्यू है एक्स अपॉन में you cos beta और कैपिटल टी डैश की वैल्यू है you sine beta upon में जी। दोनों में एक्स अपॉन में जी सॉरी you से you cancel out इसमें यू से you cancel out दोनों में एक्स अपॉन में जी कॉमन आ जाएगा। Sine alpha by cos alpha बचेगा tan alpha plus tan beta इसे इक्वेशन थ्री। अब हमें ये प्रूव करना है कि ये वैल्यू है, वो अल्फ़ा और बीटा के इंडिपेंडेंट होगी मतलब हमें इसकी वैल्यू निकालनी पड़ेगी जो अल्फ़ा और बीटा में ना आए। तो इसके लिए करते हैं। अब दोनों पार्टिकल को हमने प्रोजेक्ट किया है तो दोनों ने कोई ना कोई पाथ फॉलो किया, उस पाथ की इक्वेशन क्या आएगी?
यानी कि ट्रेजेक्ट्री की equation equation of trajectory for both particles. First particle के लिए होगा y is equal to x tan alpha minus g x square secant square alpha upon में टू you square और दूसरे के लिए होगा x tan beta minus का g x square secant square beta upon में टू you square. ये हमने जो फ़र्स्ट आर्टिकल किया था एट्थ चैप्टर का, उसके अंदर हमने इक्वेशन ऑफ़ पाथ निकाली थी। इसकी पहले पार्टिकल के लिए एंगल ऑफ़ प्रोजेक्शन अल्फ़ा है, दूसरे के लिए बीटा है। अब ये इक्वेशन नाम दे देते हैं फोर्थ, ये फिफ्थ। इक्वेशन फाइव और सिक्स को सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। वाई में से वाई गया ज़ीरो, इसमें से ये सब्ट्रैक्ट करेंगे तो एक्स कॉमन आ जाएगा, बचेगा tan alpha minus tan beta. इसके अंदर से ये सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये प्लस का हो जाएगा, तो बच जाएगा g x square secant square alpha upon में टू you square. ये सब्ट्रैक्ट करेंगे तो प्लस आ जाएगा g x square secant square beta upon में टू you square. ये दोनों के दोनों वैल्यू हम लेफ़्ट हैंड साइड ले आते हैं। ये दोनों वैल्यू लेफ़्ट हैंड साइड लेके आएँगे तो वैल्यू बच जाएगी g x square secant square alpha upon में टू you square minus का g x square secant square beta upon में टू you square और राइट हैंड साइड ये बचेगा एक्स इंटू में tan alpha minus tan beta. इन दोनों में से हम कॉमन ले सकते हैं जी एक्स स्क्वायर अपॉन में टू you square, अंदर बचेगा secant square alpha. Secant square alpha को लिख सकते हैं one plus tan square alpha और माइनस का सीकेंट स्क्वायर बीटा, तो सीकेंट स्क्वायर बीटा को लिख सकते हैं one plus tan square beta और माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा। और इक्वल में है एक्स इंटू में tan alpha minus tan beta, one से one cancel out. G x square upon में two u square, tan square alpha minus tan square beta को हम लिख देते हैं एक बार माइनस में और एक बार प्लस में, tan alpha minus tan beta और tan alpha minus tan sorry plus tan beta. A square minus b square का फॉर्मूला लगा दिया, इक्वल में पड़ा एक्स इंटू में tan alpha minus tan beta, एक तो ये कैंसिल आउट हो गया। यहाँ से tan alpha plus tan beta की वैल्यू आ जाएगी एक्स अपॉन में ये tan alpha plus tan beta की वैल्यू आ जाएगी एक्स इंटू में टू you square upon में जी एक्स स्क्वायर, एक एक्स एक एक्स कैंसिल, तो ये वैल्यू आ गई टू you square upon में g x. Tan alpha plus tan beta की ये वैल्यू हम पुट कर देते हैं इक्वेशन थ्री में, तो T T plus T dash T dash की वैल्यू आ जाएगी एक्स बाई जी इंटू में टू you square upon में जी एक्स, एक्स से एक्स कैंसिल आउट और वैल्यू बन गई टू you square upon में जी स्क्वायर। और ये अल्फा और बीटा दोनों पे डिपेंड नहीं करी, तो हम कह सकते हैं कि ये वैल्यू इज, ये वैल्यू है वो क्या होगी, इंडिपेंडेंट है अल्फा और बीटा के, मतलब प्रोजेक्शंस की डायरेक्शन की। T T plus T dash T dash is independent of directions of projection. यही हमें प्रूव करना था।